जय श्री राधे मित्रों, हर हर महादेव, जय मां chanderbadni। मित्रों, chanderbadni bhakti ras चैनल के माध्यम से मैं पंडित दीपक उपाध्याय देवभूमि उत्तराखंड से आपके अपने चैनल chanderbadni bhakti ras चैनल में आप सभी का अपना हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन करता हूं और आद्य शक्ति मां भगवती जगतजननी से करबद्ध प्रार्थना करता हूं कि माता रानी आपकी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करें, आपके जीवन के समस्त विघ्न बाधाओं का हरण करें और आपके जीवन में मंगल ही मंगल हो, यही मां भगवती से करबद्ध प्रार्थना करता हूं। तो chanderbadni bhakti ras चैनल के माध्यम से आज का जो हमारा वीडियो होगा वह होगा 25 मार्च 2023। कैसा रहेगा मेष राशि से लेके मीन राशि के जातकों का राशिफल, बात करेंगे दैनिक पंचांग की। तो आप सभी से यही विनती है कि वीडियो में आप अंतिम तक अवश्य बने रहें और अपने इष्ट मित्रों के साथ वीडियो शेयर जरूर करें। जो पहली बार हमसे जुड़ रहे हैं कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आगे आने वाली वीडियो समय समय अनुसार आपको प्राप्त होती रहें और आपको जो है dainik rashifal और दैनिक पंचांग की जानकारी समय समय पे प्राप्त होती रहे। तो बात करते हैं सर्वप्रथम आज के पंचांग की। तो तेईस, अ, 25 मार्च 2023 का दैनिक पंचांग क्या रहेगा, इस पे हम बात करते हैं। तो आज का जो पंचांग है, शनिवार 25 मार्च 2023 को चैत्र महीने के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि रहेगी और हिंदू पंचांग के अस-, अनुसार जो है आज भरणी नक्षत्र रहेगा। चतुर्थी तिथि आज होगी और जो चतुर्थी तिथि है वह आज जो है चार बजकर के पच्चीस मिनट सायंकाल तक रहेगी। नक्षत्र जो है भरणी नक्षत्र जो है आज एक बज के उन्नीस मिनट जो है दिन तक रहने वाला है। करण की बात करें तो विष्टिकरण होगा जो सायंकालीन चार बज के छब्बीस मिनट पच्चीस मिनट तक रहेगा और उसके बाद जो है बवकरण प्रारंभ हो जाएगा। पक्ष की बात करें तो शुक्ल पक्ष जो है आज शुक्ल पक्ष होने वाला है और योग जो है विस्कुंभ योग रहेगा और दिन होगा शनिवार का। सूर्य उदय की बात करें तो सूर्य भगवान जो हैं वह उदय होंगे छह बजकर के बीस मिनट प्रातःकालीन और सूर्य अस्त की बात करें तो छह बजकर के चौंतीस मिनट पे सूर्य अस्त होने वाले हैं। चंद्र राशि की बात करें तो चंद्रमा जो है वह मेष राशि में रहेंगे और म-, शक संवत की बात करें तो शक संवत जो है वह 1945 होने वाला है। और विक्रम संवत की बात करें तो 2080 विक्रम संवत रहेगा। अब आज के जो है अशुभ मुहूर्त यानी कि राहु काल की बात करते हैं तो राहु काल वह काल समय है जिस समय पे आपको कोई भी कार्य जो है नया कार्य प्रारंभ इस राहु काल में नहीं करना होता है। तो राहु काल की बात करें तो नौ बजकर के तेईस मिनट से लेकर प्रातः काल से लेकर के और दस बजकर के पचपन मिनट जो है सायंकाल तक राहु काल रहने वाला है।
आज के शुभ मुहूर्त की बात करें 25 मार्च 2023 को शुभ मुहूर्त जो है अभिजीत मुहूर्त कब रहेगा? तो अभिजीत मुहूर्त होगा आज बारह बज के तीन मिनट से लेकर के बारह बज के तीन मिनट दिन से लेकर के और बारह बज के बावन मिनट तक रहने वाला है जो है अभिजीत मुहूर्त। आज का दिशा शूल जो है वह पूरब दिशा की तरफ रहने वाला है। तो यह तो हमने बात करी आज के पंचांग की। अब बात करते हैं 25 मार्च 2023 के दैनिक राशिफल की। मेष राशि से लेकर के मीन राशि के जातकों का राशिफल क्या कहता है 25 मार्च 2023 का। तो आप सभी लोगों से यही विनती है कि आप वीडियो में अंतिम तक अवश्य बने। तो बात करते हैं सर्वप्रथम मेष राशि के जातकों की कि मेष राशि के जातकों के लिए 25 मार्च 2023 का जो दिन है वह कैसा रहने वाला है। तो मेष राशि के जितने भी जातक हैं आज जो है आपके लिए पैसों की स्थिति और उससे जुड़ी परेशानियां तनाव की वजह साबित हो सकती हैं। आज पैसों के कारण से आपको कुछ तनाव जो है हो सकता है। प्रेम जीवन की बात करें तो आज जीवन साथी का पूरा संयोग आपको मिलता हुआ दिख रहा है और संतान की थोड़ा सा चिंता आज आपको रहने वाली है, परंतु शाम तक जो है सब ठीक हो जाएगा। बात करें वृषभ राशि के जातकों की, वृषभ राशि के जातकों का 25 मार्च 2023 का दिन कैसा रहेगा? तो वृषभ राशि के जितने भी जातक हैं आज का दिन जो है आपके लिए उतार चढ़ाव से भरा रहने वाला दिन है और दोपहर तक जो है आपके खर्चों में वृद्धि होते हुए दिख रही है, लेकिन जो है उसके बाद स्थिति थोड़ा सा बदलेगी और खर्चों में आपकी कमी आएगी। आपकी आय में भी आज का दिन जो है वृद्धि होने वाली है आपकी आय में, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होते हुए दिख रही है। बात करें मिथुन राशि के जातकों की, तो मिथुन राशि के जितने भी जातक हैं 25 मार्च 2023 का दिन आपके लिए कैसा रहेगा? तो आज आप अपना ध्यान जो है पूजा पाठ में लगाएंगे। पैसों के लेन देन में आपको सावधानी बरतनी चाहिए। कार्य क्षेत्र में आपको अधिक मेहनत करनी पड़ेगी, जो कार्य क्षेत्र है उसमें आपको अत्यधिक मेहनत करनी पड़ेगी। और मिथुन राशि के जो छात्र हैं उनको भी आज अच्छे परिणाम के लिए कड़ी मेहनत करने की जरूरत होगी, तब जाके आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे। भाई बहनों का संयोग भी आपको मिलता हुआ दिख रहा है। अब बात करें कर्क राशि के जातकों की, तो कर्क राशि के जितने भी जातक हैं 25 मार्च 2023 का दिन आपके लिए कैसा रहेगा? तो कर्क राशि के जितने भी जातक हैं आज आपको कुछ बाधाओं का सामना भी करना पड़ सकता है और महत्वपूर्ण लोगों से नए संबंध स्थापित आज आपके होते हुए दिख रहे हैं। निजी जो संबंध है उसमें भी आज आपकी मधुरता आएगी और आज आप जो है अपने लिए थोड़ा समय आज आपको निकालना है और दिमाग को थोड़ा सा शांत रखना है। दिमाग को थोड़ा सा शांत रख करके कुछ भी योजनाएं जो हैं उस उन योजनाओं पे आपको काम करना है। तो शांति आज आपको रखनी है। बात करें सिंह राशि के जातकों की, तो सिंह राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा 25 मार्च 2023 का दिन? तो आज का दिन जो है आपके लिए थोड़ा कमजोर रहने वाला दिन है।
आपका स्वास्थ्य थोड़ा सा कमजोर रहेगा और आज जो है आप कुछ बीमार भी पड़ सकते हैं। खासकर बुखार आने की संभावनाएं आज के दिन आपकी बन रही हैं, बुखार आपको आज हो सकता है। दाम्पत्य जीवन सुखमय आपका रहेगा और प्रेम जीवन में भी सुखद पल आप जो हैं बिता पाएंगे। प्रेम जीवन आपका सुख में ही आज रहने वाला है। अब बात करते हैं कन्या राशि के जातकों की। तो कन्या राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है 25 मार्च 2023 का दिन। तो आज आपको करियर में जो है आगे बढ़ने के कई मौके मिलते हुए दिख रहे हैं। अगर आप कोई खास काम करने की सोच रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए बहुत शुभ है कन्या राशि के जातकों के लिए। कार्य में सफलता आज अवश्य आपको मिलेगी और दफ्तर में जो है वरिष्ठ, जो आपके वरिष्ठ जन हैं, आपके काम में, आपके काम से वह सभी प्रभावित होंगे और आपको आज के दिन कोई तोहफा भी वह वरिष्ठ जन जो है वह आज कोई तोहफा आपको दे सकते हैं। देवी माँ आपके खजाने को धन से भरने में मदद आज करेंगी। माँ भगवती का आशीर्वाद जो है आज कन्या राशि के जातकों को पूर्ण रूप से प्राप्त होता हुआ दिख रहा है। बात करें तुला राशि के जातकों की, तो तुला राशि के जितने भी जातक हैं, आज आपकी राशि के लिए स्थिति जो है बहुत सकारात्मक नहीं है। ऊर्जा की आज आपके अंदर कमी रहने वाली है। आज जो है कुछ ज्यादा ही भावुकता की अनुभूति भी आप कर सकते हैं। प्रेम संबंध के मामले में आज आप भाग्यशाली रहेंगे और शादीशुदा जातकों के लिए आवेग की वजह से जीवन साथी से कुछ मनमुटाव भी आपका हो सकता है, इसलिए इस बात का आपको ध्यान रखना है। बात करते हैं वृश्चिक राशि के जातकों की। तो वृश्चिक राशि के जितने भी जातक हैं, कैसा रहेगा 25 मार्च 2023 का दिन आप सभी के लिए, वृश्चिक राशि के जातकों के लिए। तो आज का दिन जो है वृश्चिक राशि के जातकों के लिए अच्छा कहा जा सकता है। दोपहर तक आप जिन चुनौतियों का सामना कर रहे थे, दोपहर के बाद आप उनसे छुटकारा भी पा लेंगे। दोपहर तक जो है कुछ दिक्कतें जो आपको हो रही थी, उसके दोपहर के बाद आपको उनसे छुटकारा मिल जाएगा। आपकी आम जो आपकी आमदनी है वह खूब बढ़ेगी। आज आपकी आमदनी अच्छी बढ़ते हुए दिख रही है। खर्चे आज आपके सीमित रहेंगे, खर्चे आज आपके कम होंगे। बावजूद इसके आपको अपने विरोधियों से सावधान भी रहना चाहिए। आज के दिन जो है जो आपके विरोधी हैं उनसे आपको सावधान भी रहना होगा। अब बात करते हैं धनुराशि के जातकों की। तो धनुराशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन, 25 मार्च 2023 का दिन। तो आज जो है आप पूरे दिन तरोताजा महसूस करते हुए दिख रहे हैं और नवरात्रि के शुभ दिन पर देवी कुष्मांडा जो है जीवन के हर क्षेत्र में आपकी सफलता सुनिश्चित करेंगे। आज मां भगवती कुष्मांडा का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। आपके आसपास जो है सकारात्मक ऊर्जा बनी रहेगी, लोग आपसे प्रसन्न रहेंगे और देवी कुष्मांडा को आज आपको फल अर्पित करने हैं, जिससे आपका वैवाहिक जीवन भी सुखमय बना रहेगा। तो यह आप उपाय जरूर करें।
बात करते हैं मकर राशि के जातकों के लिए। मकर राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा 25 मार्च 2023 का दिन? तो कर, मकर राशि के जितने भी जातक हैं, जटिल समस्याओं का समाधान आज आपको मिलता हुआ दिख रहा है और मन में कुछ चिंता भी आज आपके रहने वाली है, कुछ मानसिक चिंता आपको हो सकती है। संतान की जो है मांगों से आप परेशान रहेंगे, आपके संतान कुछ मांग करेंगे जिसके कारण आप परेशान हो रहेंगे। परिजनों और रिश्तेदारों के साथ किसी भी तरह के वाद विवाद में आपको नहीं पड़ना है। कोई वाद विवाद अपने परिवारजनों के साथ या अपने रिश्तेदारों के साथ आज आपको नहीं करना है। अपने आत्मविश्वास को बिल्कुल भी आपको कम नहीं होने देना है और सेहत के मामले में आज का दिन बहुत ही बेहतर आपके लिए रहने वाला है। बात करें कुंभ राशि के जातकों की, तो कुंभ राशि के जितने भी जातक हैं, कैसा रहेगा कुंभ राशि के जातकों के लिए यह 25 मार्च 2023 का दिन? तो कुंभ राशि के जितने भी जातक हैं, आज का दिन आपके लिए सामान्य रहेगा और आप अपनी जो वाकपटुता है, आपकी जो वाकपटुता है, आपकी अपनी वाकपटुता और हाजिर जवाब के चलते आप अपने कई कामों को सफल बनाने में भी आज कामयाब रहेंगे। और सेहत का पूरा आपको ध्यान देना है। प्रेम जीवन में आप अपनी बातों से अपने प्रिय को रिझाने के में भी सफल आज के दिन रहने वाले हैं। अब बात करते हैं अंतिम राशि जो मीन राशि है। मीन राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा आज का दिन 25 मार्च 2023 का दिन? तो मीन राशि के जितने भी जातक हैं, आज आप अपनी कोई बात जो है दूसरों के सामने खुल करके रख पाएंगे, खुल करके आज आप बात कर पाएंगे। और आज जो है नवरात्रि के पावन अवसर पर देवी कुष्मांडा आपके जीवन में खुशियां बिखेरती हुई नजर आ रही हैं और आप जो है अपने जीवन में उन्नति आज प्राप्त कर पाएंगे। इस राशि मीन राशि के जो जातक हैं, मीन राशि के जातक जो हैं सामाजिक कार्यों से जुड़ जुड़े हैं, सामाजिक कार्यों को जो करते हैं, तो सामाजिक कार्यों से जो जुड़े लोग हैं उनके लिए आज का दिन बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही सुंदर, बहुत ही अच्छा आज का दिन आपके लिए होने वाला है। तो मेष राशि से लेके मीन राशि के जातकों का dainik rashifal और दैनिक पंचांग की जानकारी जो है आज के वीडियो के माध्यम से हमने आपको दी। तो आज का वीडियो आपको हमारा कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। वीडियो को अपने इष्ट मित्रों तक शेयर जरूर करें। जो पहली बार हमसे जुड़ रहे हैं कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें ताकि इसी प्रकार के वीडियो समय समय पर अनुसार आपको प्राप्त होते रहे और आप हमारे वीडियो से लाभान्वित होते रहें। तो माँ भगवती का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो और माँ भगवती आपकी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करें, यही माँ भगवती से कर प्रार्थना करते हुए आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। पुनः अगले वीडियो में आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए जय श्री राधे, हर हर महादेव शंभो।